नमस्कार आज हम शुरू कर रहे हैं वाक्य विचार जब हम वर्ण माला में वर्णों की बात करते हैं उससे पहले हम द्वनी की बात करते हैं शब्द या पद की बात करते हैं पदबंध या उपवाक्य की बात करते हैं तो उन सभी से हम पूर्ण अर्थ प्राप्त नहीं कर पाते हैं. जब अनेक पद मिलकर एक वाक्य का निर्मान करते हैं, तब ही वे अपना पूरा अर्थ देने में सक्षम होते हैं, समर्थ हो पाते हैं. इसलिए अपने विचारों के आदान प्रदान के लिए वाक्य को समझना सबसे जरूरी है, वाक्य सबसे आवशक पिस्सा है. अब आईए वाक्य विचार के परिभाशा के बारें बात करते हैं. अईसा सार्थक शब्द समों, शब्द समों समझ रहे हैं, शब्दों का ग्रुप जोड़ा, जो व्यवस्थित हो, एक सिस्टेमेटिक ढ़ंग से उसको लगाया गया हो, तथा पूरा आशय प्रकट कर सके उसे वाक्य कहते हैं. अब इसमें हमने दो-तिन चीजे वीचे इस रूप से देखी है, वो समझने का परियास करें आपके. पहला है सार्थक, सार्थक का मतलब है जिसका सही कोई अर्थ निकल लहा है, निर अर्थक नहीं है. उदाहरन के लिए मैं आपको कहता हूँ कि कमल, अब कमल कहने से आपके वो सार्थक नहीं है, उसको कोई अर्थ नहीं निकल लहा है. अब पहले पहचान क्या हुई? कि वाक्य बनाते समय हमें पहले सार्थक शब्दों का चुनाव करना जरूरी होता है. शब्द समूह, शब्दों का ग्रूप होता है, एक समूह होता है, क्योंकि एक शब्द वाक जीकर करेंगे. जो वेवस्थित हूँ, वेवस्थित का मेलगा है, systematic ढंग से, एक करम से लगाया गया हूँ. अब जैसे आपने देखा कि हमने पहले बात की है, कि हम कर्ता का प्रयोग सबसे पहले करते हैं. अंते में हम क्रिया का प्रयोग करते हैं. बीच में हम कर्म का प्रयोग करते हैं. तो ये क्या होता है? एक वेवस्थित होता है, एक सिस्टम होता है. मानलीजी मैं कहता हूँ, कि मुझे कल दिल्ली जाना है, और मैं कहता हूँ, है दिल्ली जाना कल मुझे, तो ये वेवस्थित पदक्रम नहीं है. तथा पूरा आशय प्रकट कर सके अर्थाद उस वाक्य को पढ़ने के बाद हमारे मन की जो जिग्यासा है वो शान्त हो सके वो पूरा अर्थ हमारे सामने प्रकट कर पाई उसे ही हम वाक्य कहते हैं उदाहरण के लिए आप ले सकते हैं मुझे कल दिल्ली जाना है अब इस वाक्य को पढ़ने के बाद या सुनने के बाद हम क्या अर्फ निकाल पा रहे हैं कि मुझे कल दिल्ली जाना है जो भी इस बात को पढ़ रहा है जो भी इस वाक्य को सुनता है, उसके मन में एक बात आती है, कि मुझे कल दिल्ली जाना है, दिल्ली जाने की बात हो रही है, वो भी भरिश्य में हो रही है, कल जाना है उसको, आज नहीं जाना है, कल वो नहीं गया था, वो भी जिक्र नहीं है, तो आप देख पा रहे हैं, कि इस वाक्या के प्रयोग से हमारे सामने पूर्ण अर्थ आ गया है और शब्द भी व्यवस्थित हैं कैसे पहले करता का प्रयोग है अंत में क्रिया का प्रयोग है तो यही हम समझ पाए हैं कि ऐसा सार्थक शब्द समोह जो व्यवस्थित हो तथा पूरा आशे प्रकट कर सके उसे हम वाक्य कहते हैं इसके बाद वाक्य के लिए कुछ जरूरी चीजे होती हैं उन में से हैं वाक्य के अंग जैसे आपने देखा कि मनुश्य का शरीर होता है सभी अंगों को जोडने के बाद ही हम उसके शरीर को पुरा मानते हैं ऐसे ही वाक्य का निर्मान करते समय हमें उनके अंगों को और भी विचार करना आवशक होता है तो वाक्य के दो अंग होते हैं पहला होता है उद्देश्य और दूसरा होता है विधेय अब ये उद्देश्य क्या होता है वाक्य का वह अंश जिसके बारे में कुछ कहा जाता है उद्देशे कहलाता है अर्थात जब हम वाक्य में किसी के बारे में कोई बात कचीत करते हैं तो वाक्य का उद्देशे कहलाता है मान लिजिए मैं कहता हूँ कि मोहन दिल्ली जा रहा है तो यहां पर हम मोहन की बात कर रहे हैं मोहन नाम का जो लड़का है वह उदेश्य कहलाएगा दूसरा है विधेय उदेश्य के बारे में जो कुछ भी कहा जाता है उसे विधेय कहते हैं अर्धात मैंने कहा कि मोहन दिल्ली जा रहा है तो मोहन उदेश्य कहलाएगा हमने उदेश्य के बारे में क्या कहा है दिल्ली जा रहा है तो बाकि जो बच गया वह विधे हो गया उदाहरण के लिए आप समझे मेरी बहन पुस्तक पढ़कर सो गई अब मेरी बहन ये काम को करने वाली है ये करता है अर्थाथ हम इसकी ही बात कर रहे हैं बहन के बारे में ही हम इस वाक्य में चर्चा कर रहे हैं क्या चर्चा कर रहे हैं वह पुस्तक पढ़कर सो गई है हम ये बात कहना चाहते हैं तो इस वाक्य में मेरी बहन उद्देश्य कहलाएगा पुस्तक पढ़कर सो गई ये वाक्य का विधे कहलाता है अब आप समझ गए होंगे, कई बार आपने देखा होगा कि उदेश्य का विस्तार भी हो जाता है, जैसे मैं कहता हूँ कि मोहन डिल्ली जाता है, मोहन एक सामान्य शब्द है, मोहन करता हो गया, उदेश्य है वाक्य में, तो इसको हम कहेंगे उदेश्य है, डिल्ली जा रहा ह हम इसको कहेंगे विधेयर, कई बार हम उदेशय का मिस्तार भी कर लेते हैं, जैसे मैंने कहा कि मेरा भाई मोहन दिल्ली जा रहा है, तो मेरा भाई मोहन, हम अपने भाई की ही बात कर रहे हैं, मेरा भाई मोहन, मोहन की हम बात कर रहे हैं, तो यह जो है, यहां तक यह हमारा ये हमारा उदेशय हो गया, रावन को मारा ये हमारा विधेय हो गया, इसको हम और बड़ा भी कर सकते हैं, अर्धात कई बार हमारे सामने विशेश अर्थ प्रकट करने के लिए हम एक से अधिक शब्दों का या पदों का प्रयोग करते हैं, कैसे? दशरत के पुत्र कोमा, लक्षमन के भाई और अयोध्या के राजकमार राम ने रावन को मारा, रावन को मारा ये विधेय हो गया, बाकी जो भी इससे पहले बातचीत हुई है, या लिखा गया है, या बोला गया है, वो सभी उदेशय कहलाएगा, अर्थात उसमें उदेशय क विस्तार किया गया, बात को समझाने के लिए, कैसे, रामने रावन को मारा, अब मने देख लिया कि राम, जिसको हम अपने इतिहास में पढ़ते हैं, या गरंथों में पढ़ते हैं, वो राम है, लेकिन कई बार हम अपने उदेशय का विस्तार कर देते, उसको बढ़ा कर द उदेश्या का विस्तार कहते हैं, आगे हम जिकर करते हैं, जो हमारे पाठे करम में हैं, रचना के आधार पर वाक्या भेद, आपने पिसली कक्षा में पढ़ा है, अर्थ के आधार पर वाक्या के भेद, वाक्या दो प्रकार के होते हैं, एक होता है रचना के आधार पर, दू चैनल हाो, लेकिन जब हम उसको पढ़ते हैं, तो उसमें अलग- अलग तरह के अर्थ हमारे सामने आ जाते हैं उसमें हम कोई प्रशन कर रहे हैं या हम उसमें कोई आग्या दे रहे हैं या कोई हैरानी प्रकट कर रहे हैं या कोई संदेह प्रकट कर रहे हैं इस तरह की जो चीजे होती हैं जब हम उस वाक्य का अर्थ निकालने की कोशिश करते हैं तो वो अलग-अर्थों में विभाजित हो जाता है अर्थात अर्थ के आधार पर वाक्य के हमने आठ भेद माने हैं लेकिन हम रचना के आधार पर वाक्य के तीन ही भेद स्विकार करते हैं रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं पहला है सरल वाक्य जिसको हम साधार्न वाक्य भी कहते हैं दूसरा है संयुक्त वाक्य और तीसरा भिद है मिश्र वाक्य तो रचना के आधर पर तीन ही भिद हैं सरल, संयुक्त और मिश्र वाक्य पहले हम चर्चा करेंगे सरल वाक्य की आप नाम से ही सपस्ट कर पा रहे हैं सरल, simple sentence अर्थात जो बिल्कुल ही सामान्य हो बिल्कुल ही सरल सभाव का हो जिसमें कोई उतार चड़ाव ना हो समझने में अब इसको हम परिभाशित करते हैं इसको व्याकन की दरिष्टी से समझन की कौशिश करते हैं जिस वाक्य में एक ही क्रिया होती है उसे सरल वाक्य कहते हैं पैचान आ गई आपको वाक्य जो सरल होता है उसमें क्रिया एक ही होती है लेकिन परिभाश्या में ये नहीं कहा गया है कि करता भी एक ही होता है मतलब क्रिया एक होनी चाहिए करता एक या एक से अधिक हो सकते हैं, जैसे पहले उदाहरण में मैं सपस्ट कर रहा हूँ, मुझे कल दिल्ली जाना है, अब इस वाक्य में आप देख पा रहे हैं, मुझे कल दिल्ली जाना है, जाने की क्रिया हो रही है, एक ही क्रिया हो रही है, वाक्य भले ही अकर्मक है, सकर्मक है, वो हमें देखने के आवशक्ता नहीं है यह सपस्ट करने के लिए इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि एक वाक्य में एक से अधिक चीजे होती हैं जो हम से पूछा जाता है हम उसी का जवाब दे सकते हैं उसमें संग्याशवद भी होते हैं स्तरवनाम भी होते हैं लिंग वचन, काल, कार, कुछ भी व्याकन की अनेक चीजे उसके अंदर होती हैं लेकिन हमारा उदेशया अब उसके बारे में बताना नहीं है क्योंकि हम वाक्य की बात कर रहे हैं सरल वाक्य की बात कर रहे हैं इसलिए हम अपना ध्यान यहीं पर केंद्रित करेंगे, हम लिंग बचन की तरफ नहीं जाएंगे, मुझे कल दिल्ली जाना है, अब यहां पर जो जाना क्रिया वो एक ही क्रिया है, इसको हम सिंपल संटेंस कहते हैं, साधारन वाक्या कहते हैं, सरल वाक्या कहते हैं, मैंने इसलिए इसलिए इसमें सरल वाक्या है, क्रिया एक होनी आज़िए हैं, इसलिए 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 सरल वाक्या है, क्रिया एक होनी आनिवारिय होती है, दूसरे में देखिए, माता जी ने गीता को एक साधी दी, क्या दी है, एक साधी दी, यह सकर्मक वाला वाक्या है, साधी दी देना क्रिया हो रही है, एक से ज़्यादा क्रिया नहीं हो रही है, माता जी क्रिया कर रही है, गीता को देने काम वो कर रही है तो इस वाक्य में आप देख रहे हैं कि एक ही क्रिया होने के कारण यह भी सरल वाक्य है अगली एक विशेस्ता है सरल वाक्य की सरल वाक्य में उपवाक्य नहीं होते अर्थात यह अपने आप में पूर्ण होता है जहां पूर्ण विराम लगता है उसके बीच में एक ही पूरा वाक्य होता है बीच में इसके हिस्से नहीं हो सकते अगर हम हिस्से करने की कोशिश करते हैं उसको विभाजित करने का प्रयास करते हैं तो ऐसी स्थिती में हम देखते हैं कि अर्थ नहीं निकल पाएगा. जैसे मैं पहले वाक्य को ही लेता हूँ, मुझे कल डिली, मैंने इसको आधे शब्दों का, पदों का प्रयोग आपके सामने किया है, तो आपको लग रहा है कि अर्थ नहीं निकल ला है, मुझे कल दिल ली, मैंने आगे कुछ भी नहीं कहा है, या मैंने कहा दिया कि जाना है, कहा जाना है, कब जाना है, क्यों जाना है, किसे जाना है, कोई भी सपस्ट नहीं है, अर्थात इसमें उपवाक्य नहीं होते हैं, इस बाद में एक ही मुख्य क्रिया होती है, जैसे जाने की है, देने की है अगले वाक्य में, तो इसमें एक ही मुख्य क्रिया होती है, जिसका हम चिक्र करते हैं. तो अब आप अच्छी प्रकार से समझ गए हैं कि सरल वाक्य हम उसको कहते हैं जिसमें एक ही क्रिया होती है और वह क्रिया अपने आप में मुख्य ही होती है इसके बाद हम देखते हैं संयुक्त वाक्य को जैसा कि नाम से ही सपस्ट कर पा रहे हैं संयुक्त संयुक्त का मतलब होता है जुड़ा हुआ है जो अब ये सरल नहीं है संयुक्त वाक्य है संयुक्त का मतलब है आपस में जुड़ा हुआ अब वो जुडा हुआ क्या है? वो हमें देखना है, वो हमें समझना है. जहां दो या दो से अधिक उपवाक्य है किसी सामानाधी करण अव्य होता है अविकारी शब्द होते हैं जिसको हम चेंज नहीं कर सकते हैं बदल नहीं सकते हैं जैसे और तथा फिर या अथवा किन्तु लेकिन इसलिए आदी अब हम इनकों क्या कहते हैं अव्याय का मतलब होता है अविकारी शब्द आपने देखा कि दो तरह के शब्द होते हैं एक होता है विकारी एक होता है अविकारी अब विकारी का मतलब क्या होता है जिसमें विकार पैदा हो जाए अर्थात जो लिंग के वजए से काल की वजह से, वचन की वजह से बदल जाए अब जैसे मैं आपके सामने अग्जेंपल दे रहा हूँ लड़का लड़का शब्द को हम अगर स्ट्रिरिंग बनाएं तो लड़की बन जाएगा बहुचन करें तो लड़के बन जाएगा लड़की बनाके हम बहुचन बनाएं तो लड़कियां बन जाएगा तो जो लड़का शब्द है वह विकारी है उसमें वयाय हो रहा है, कुछ खर्च हो रहा है, कुछ चेंज हो रहा है उसको हम कहेंगे विकारी शब्द अव्याय में व्याय शब्द में हमने उपसर्ग लगा दिया ऐसा करने से यह उसका विलोम बन गया अर्थात जो कभी चेंज नहीं होता है चाहे कोई भी लिंग हो, चाहे कोई भी वचन हो चाहे वो निर्जी पदार्थ के साथ हम उसको प्रयोग कर पा रहे हैं या सजीव के साथ कर पा रहे हैं अब यही बात जो मैंने अभी आपको बताई है जैसे अव्याय शब्द होते हैं दूसरा है व्याय अर्थात विकारी और विकारी विकारी में आप देखेंगे शक्ति भगवान में शक्ति होती है देवताओं में शक्तियां होती है हमने क्या कि वचन उसको बदल दिया तो शक्ति का शक्तिया होगे वो है विकारी शब्द अब देखे इन शब्दों को और तथा जब भी हम इन शब्दों का प्रयोग करते हैं ये कभी बदलते नहीं हैं चाहे किसी काल में प्रयोग कर लें किसी भी वचन में हम प्रयोग कर लें ये हमेशा एक ही स्थिती में हमारे सामने बने रहते हैं जैसे राम और शाम खेल रहे हैं सीता और गीता खेल रही हैं हमने लिंग बदला नहीं बदला और शब्द और का हमने स्ट्रिलिंग में और का और ही नहीं किया, ये जोकातियों रहा, तथा का हमने तथी नहीं किया, क्योंकि इसको हम बदल नहीं सकते, ये सामान्य रूप में ऐसे ही प्रयोग होते हैं, इसलिए हम इनको अव्य कहते हैं, अर्थात ये चेंज नहीं होते हैं, अपना रूप कभी नहीं बतलते हैं. अब परिभाचा को दोबारा देखें. जहां दो या दो से अधिकर्ण, दो भी हो सकते हैं, दो से अधिक भी हो सकते हैं. उपवाक्य, वाक्य का छोटा हिस्सा. वाक्य पुन कभ होता है? जब पुन रम लग जाता है. उससे पहले की बात हो रही किसी समानाधिकार वाले हैं, जो एकवल चीजों को जूड़ने का काम करता है, कोई छोटी बड़ी नहीं है, के साथ जुड़े होते हैं, वहाँ संयोक्तुवाक्य होता है, कैसे? जैसे काम किया है इसलिए पैसे तो मांगूँगा ही काम किया है जैसे अब इसमें करता का प्रयोग नहीं हुआ हम अपनी तरफ से करता का प्रयोग कर सकते हैं जैसे मैंने काम किया है पूर्ण राम तो इतना कहने से बात पूरी हो गई है लेकिन इसमें पूर्ण रम नहीं लगा है, अर्थात ये वाक्या पूर्ण अब तक नहीं है मैंने काम किया है, इसलिए मैं पैसे तो मांगूंगा ही मैं पैसे तो मांगूंगा, ये वाक्या दूसरा बन गया अर्थत मैंने काम किया है, हम करता का अपनी तरफ से प्रयोग कर रही है, इसलिए मैं पैसे मांगूंगा ही, मैं पैसे मांगूंगा ही, तो ये दो उप वाक्य है, उप वाक्य का मलब है छोटा वाक्य है, वाक्य का पूरा हुआ, मांगूंगा ही के बाद हमने पूर्ण विरा समानाधिकन अव्यय के साथ जोड दिया है क्योंकि इसलिए शब्द भी किसी भी लिंग वचन काल कारक के अनुसार कभी चेंज नहीं होता है अर्थात जहां एक वाक्य में दो या दो से अधिक उप वाक्य और तथा फिर या अध्वा किन्तू लेकिन इसलिए आधिस समानाधिकन अव्यय के साथ जुड़े होते वहाँ पर संयुक्त वाक्य होता है अब दूसरे से पहचान करें आप यात्री बैठ गए है पुनवराम बस चल पड़ी पुनवराम ये दो सरल वाक्य हैं साधारन वाक्य हैं अगर हम बीच से और हटा दें और पुनवराम लगा दें तो ये दो वाक्य बन जाते हैं कई बार वक्ता क्या होता है या लिखने वाला क्या होता है क्या करता है कि वह एक ही वाक्य में एक से अधिक क्रियाओं का प्रयूग करता है उसको संयुक्त कर देता है इकठा जोडने का काम वो करता है क्योंकि भाशा की अपने-पने विशेस्ताइं होती है अलग-अलग त आपने देखा कि इसमें दो सरल वाक्यों को और के मध्यम से जोड दिया गए है अब हमने इनको दोनों उपवाक्यों को संयुक्त कर दिया है जोड दिया है, एक कर दिया है क्योंकि आपसमें जुड चुके हैं, एक वाक्या बन चुका है दो वाक्यों का इसलिए यहाँ पर आपका ये संयुक्त वाक्य हो गया हमने क्या जिकर किया था परिभाषा में कि इसमें दो या दो से अधिक उप वाक्य होते हैं दो भी हो सकते हैं, दो से अधिक भी हो सकते हैं एक नहीं होता, अगर एक होगा तो सरल वाक्य ही होगा जी अब इसको हम इससे आगे समझने की कोशिश करें जैसे यात्री आए, कोमा, बैठ गए और बस चल पड़ी हमने क्या किया यात्री आए, बैठ गए और बस चल पड़ी हमने तीन सरल वाक्यों का एक जगह प्रयोग करके उनको एकठा करके उनको सेयुत करके एक पूर्ण वाक् हो गया इससे ज़्यादा भी हम प्रयोग कर पाते हैं जब हम अपनी पाठे पुस्तक पढ़ते हैं तो आपने देखा होगा कि कुछ संटेंस काफी लंबा चलता है दो दो तिन तिन चार चार लाइन तक पूर विराम नहीं लगता है तो आपने देखा कि कोई बात कही जाती है उसमें वो अलप विराम लगा देते हैं या अर्द विराम लगा देते हैं मिलब कोमा लगा देते हैं वो तो उसके बाद वो continue चलता रहता है जब वो पूर्ण विराम लग जाता है तब ही वो वाक्य पूरा होता है तो इस आधार पर हम देखते हैं या तो वो सरल वाक्य हो प्रयोग भाशा में अलग से स्वतंत्र रूप में हो सकता है. अब जैसे मैंने कहा, मोहन पढ़ रहा है और सीता सो रही है. मोहन पढ़ रहा है, सीता सो रही है. दो हमने सरलवाक्यों को आपस में जोड दिया है, संयूत कर दिया है, और के मद्ध हमसे. तथा सीता सोरही है या तथा रमा सोरही है, कोई भी ऐसा संटेंस है अब मैं एक बात कहता हूँ कि मोहन पढ़ रहा है और सीता सोरही है कहने का मतलब क्या है? ये उप वाक्य होते हैं, ये इकवल होते हैं समान अधिकार वाले होते हैं, चोटे बड़े नहीं होते हैं और जब हम इनको अलग-अलग करने की कोशिश करते हैं, इनको तोड़ने की कोशिश करते हैं, इसे मोहन पढ़ रहा है, हम अगर पूर्णरम यहीं पर लगा दें तो यह अपना पूरा अर्थ देने में सक्षम हो जाता है ऐसे ही गीता सो रही है या सीता सो रही है कोई भी हम ऐसा वाक्या प्रयोग करते हैं इसमें उप वाक्या है जो इसको अगर हम अलग कर दें इसको इस वाक्या से बाहर कर दें संयुक्त से तब यह पूरा अर्थ देता है अर्थात हम इसका भाषा में अलग से स्वतंत प्रयोग भी कर सकते हैं उसको अलग से हम यूज कर सकते हैं इसमें केवल दो या दो से अधिक सयुक्त वाक्यों को आपस में जुड़ा जाता है